हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से हमारे चैनल पे। आई होप कि आप सब अच्छे से होंगे। गाइस, video की टॉपिक आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि न्यू passport हम किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं। जी गाइस, आज की इस video में हम जानेंगे कि किस प्रकार से हम अपना न्यू passport घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर के माध्यम से अप्लाई करेंगे। इसी video में हम जानेंगे कि इसका पेमेंट किस प्रकार से करेंगे, अपॉइंटमेंट किस प्रकार से बुक करेंगे और हमें passport ऑफिस किन किन डॉक्यूमेंट्स को लेके विजिट करना होगा, सारा कुछ इस video में कवर करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते गाइस इस video को शुरू। तो गाइज new passport apply करने के लिए आपको passport India dot G O V dot in के वेबसाइट पे चले आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ आने के बाद गाइज कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको passport apply करने से पहले एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, यूजर रजिस्ट्रेशन। तो आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस अगर आप दिल्ली से आते हैं तो आपको यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, सीपीबी दिल्ली, अन्यथा अगर आप किसी और स्टेट से आते हैं आपको passport ऑफिस सेलेक्ट करना है। यहाँ पे नीचे passport ऑफिस का ऑप्शन दिखेगा, आपके एरिया में जो passport ऑफिस है वो आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। तो उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको गिवन नेम का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे आपका नेम जो है उसको इंटर कर लेना है। नीचे सरनेम का ऑप्शन दिख रहा है, तो अगर सरनेम है तो सरनेम यहाँ इंटर करेंगे। यहाँ से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे कैलेंडर पे जाके आप। उसके नीचे ईमेल आईडी का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी इंटर करना है। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद गाइज नीचे देखेंगे do you want to your login ID to be same as email ID. Guys यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आप अपनी ईमेल आईडी को अपना यूजर आईडी लॉगिन आईडी रखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है, नहीं तो आपको नो पे रहने देना है। उसके बाद गाइज नीचे यहाँ पे लॉगिन आईडी पे ऑटोमेटिक आपका ईमेल आईडी ले लेगा। नीचे आपको यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना अपने हिसाब से, तो पासवर्ड का एग्जांपल आपको स्क्रीन पे शो कर रहा होगा। इस प्रकार से अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। नीचे आपको कंफर्म पासवर्ड करना है, एक बार फिर से यहाँ पासवर्ड इंटर करेंगे। यहाँ हिंट क्वेश्चन का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको जस्ट इस पर क्लिक करना और यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है सेलेक्ट करना है, जैसे कि birth city, favourite colour, favourite cricketer, favourite food, तो किसी एक को सेलेक्ट करेंगे गाइस किया। उसके बाद यहाँ पे उसका आंसर जो है उसको गाइस यहाँ पे टाइप कर देंगे। टाइप करने के बाद गाइस नीचे आपको यहाँ पे कैप्चा जो दिख रहा है सेम कैप्चा यहाँ पे फिल कर देंगे। इतना करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो गाइस आपके सामने रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन को कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपके ईमेल आईडी पे एक लिंक सेंड किया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके आपको आपका ईमेल जो है उसको कंफर्म करना है। तो चलिए हम अपने ईमेल आईडी पे चले जाते हैं। हमारे ईमेल आईडी पे एक मैसेज आ चुका है। अब यहाँ पे गाइस देखेंगे तो नीचे please click the link below to activate your account. तो अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए आपको जस्ट इस लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे गाइस तो आपको रीडायरेक्ट इस पेज पे ले आएगा। अब यहाँ पे इंटर यूजर आईडी का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी इंटर कर लेना है, क्योंकि आपने ईमेल आईडी को ही यूजर आईडी बनाया था। उसके बाद गाइस सबमिट करेंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं your account has been activated successfully, please click to log in. अब यहाँ पे हमारा जो अकाउंट है वो एक्टिवेट सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पे हम click here to log in पे क्लिक कर देंगे।
जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, अब गाइज आपका यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे आपको फिर से एक बार लॉगिन आईडी डाल देना है, मतलब ईमेल आईडी। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ कंटिन्यू करते हैं, नेक्स्ट कॉलम खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड इंटर करने के लिए कह रहा है, जो कि आपने अभी जो पासवर्ड क्रिएट किया था वो वाला पासवर्ड यहाँ इंटर करेंगे। कैप्चा को यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फाइनली हमारे सामने एप्लीकेंट होम का पेज आ गया। अब गाइज यहाँ पे apply for fresh password, reissue of password का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको जस्ट इस सेकेंड वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करना है अपना new passport apply करने के लिए। आपको यहाँ पे अल्टरनेटिव वन में आपको दिखेगा you can fill the application form online. तो ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए इस पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। passport टाइप का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब गाइज यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। फर्स्ट में फ्रेश पासवर्ड है, री इशू ऑफ पासवर्ड कर रहे हैं। तो अभी हम new passport apply कर रहे हैं, तो फ्रेश पासवर्ड पे टिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप ऑफ एप्लीकेशन, आपको नॉर्मल अप्लाई करना है या तत्काल, तो हम अभी हम नॉर्मल अप्लाई कर रहे हैं, नॉर्मल पे क्लिक करेंगे। बुकलेट टाइप, तो यहाँ पे आपको passport का जो कॉपी है वो कितने पेजेस में चाहिए, 36 या 16 पेजेस में चाहिए। तो अभी हम 36 पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे फिर से क्लिक कर देंगे। जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, आपके सामने एप्लीकेंट डिटेल्स का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे एप्लीकेंट का नेम इंटर करेंगे, यहाँ पे उसका सरनेम इंटर करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे उसका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। नीचे आपका कोई अदर नेम है तो आपको यस करना है, नहीं तो नो करेंगे। आपका नेम अगर चेंज हुआ है तो यस करेंगे, नहीं तो नो। उसके बाद गाइस आपको फिर से यहाँ डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। कैलेंडर पे जाके नीचे यहाँ ऑटोमेटिक नो पे रहेगा, तो अगर आपका इंडिया से बाहर जन्म हुआ है तो आपको यस करना है, नहीं तो नो पे ही रहने देंगे। Place of birth, village, town, city, आपको यहाँ पे आपका जन्म जिस शहर या टाउन या गांव में हुआ है वो यहाँ पे इंटर करना है। आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे। नीचे आएंगे सिटीजन ऑफ इंडिया बाय, तो यहाँ पे बर्थ पे ही रहने देंगे। उसके बाद गाइस ऑप्शन दिया गया है PAN card, voter ID card का, ये ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो आप छोड़ भी सकते हैं, अगर है तो आप इंटर कर दें। एम्प्लॉयमेंट टाइप का ऑप्शन दिखेगा तो आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। तो आप क्या करते हैं वो चीज़ यहाँ से सेलेक्ट करना है गाइज। सो गाइज उसके नीचे यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आपके पेरेंट्स अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है, कोई यहाँ पे यस करना है, नहीं तो नो पे रहने देंगे। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ग्रेजुएट एंड अबव है, सेवन्थ पास है, टेंथ पास है, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। Is applicant eligible for non E C R category, अगर आपके पास टेंथ का मार्कशीट है तो आपको यस पे रहने देना है, नहीं तो नो पे रहने देंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे विजिबल मार्क आपको एक यहाँ इंटर करना है। जैसे अगर आपका कोई कट वगैरह है तो आप यहाँ पे टाइप कर देंगे, नहीं तो छोड़ भी सकते हो। यहाँ पे आधार नंबर इंटर करेंगे। उसके बाद गाइज नीचे यहाँ पे I agree का ऑप्शन दिखेगा तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। उसके बाद सेव my details पे आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद गाइज आपके सामने your application for has been saved successfully का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाएगा। आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद गाइस आपको यहाँ पे फिर से I agree पे यस करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज फैमिली डिटेल्स का आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको आपके फादर्स का गिवन नेम इंटर करना है। फादर्स का अगर सरनेम है तो यहाँ इंटर करेंगे। मदर्स का यहाँ पे गिवन नेम इंटर करेंगे। मदर्स का सरनेम इंटर करेंगे। फैमिली डिटेल्स फिल करने के बाद आपको फिर से यहाँ सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पे गाइज नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे आपको नो पे ही रहने देना है। गाइज आपको यहाँ पे house number and street name यहाँ इंटर करना है। विलेज टाउन सिटी यहाँ इंटर करेंगे। स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट आपका सेलेक्ट दिखेगा। यहाँ पे पुलिस स्टेशन आपको सेलेक्ट कर लेना है गाइज। पिन कोड इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको इंटर करना होगा। यहाँ पे आपको फिर से ईमेल आईडी इंटर करना है गाइज। अगर आपका कोई परमानेंट एड्रेस अगर अवेलेबल है, आप कहीं और पे रहते हैं तो आपको यस करना है, नहीं तो नो पे ही रहने देंगे। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे एसएमएस सेवा का ऑप्शन आएगा तो आपको ओके करते जाना है। ओके करने के बाद गाइस आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिर से सेव होगा। आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करके नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे I agree to receive SMS update from passport Seva, तो आपको यहाँ पे ओके करना है, फिर से ओके करना है guys. Next page emergency contact का आ जाएगा। अपने रिश्तेदार या दोस्त का यहाँ पे नेम इंटर कर देंगे, उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद फिर से सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, फिर से गाइस नेक्स्ट कर देंगे। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट passport डिटेल्स का पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आएगा। अगर आपने कोई आइडेंटिटी सर्टिफिकेट होल्ड किया है तो आपको यहाँ पे यस करना है, नहीं तो नो रहने देंगे। करंट डिप्लोमेटिक ऑफिशियल passport है तो आपको यहाँ पे डिटेल्स अवेलेबल पे क्लिक करना है, नहीं तो डिटेल्स नॉट अवेलेबल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे बताया जा रहा है have you ever apply for passport but not issued. अगर आपने पहले passport apply किया था और किसी प्रकार इशू नहीं हुआ तो आपको यस करना है, नहीं तो नो पे रहने देंगे और सेव माई डिटेल्स पे फिर से क्लिक कर देंगे। उसके बाद गाइस फिर से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद अदर डिटेल्स का आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई है तो आप इसको रीड करेंगे और अपने हिसाब से यस या नो सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर आपके ऊपर कोई केस हुआ है तो आपको यस करना है। अगर आपने पहले से passport apply किया था और आपका passport अगर रिजेक्ट हो गया है तो आपको यस करना है। तो अभी हम सभी पे नो कर दिए हैं। उसके बाद सेव माई डिटेल्स पे फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज आपको फिर से नीचे आना है और नेक्स्ट करना है। passport प्रीव्यू डिटेल्स का आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका फोटो एंड सिग्नेचर नहीं दिखेगा, आपको फोटो passport ऑफिस में जाके लाइव देना होगा एंड आपको सिग्नेचर करके दिखाना होगा। बाकी आपका डिटेल्स यहाँ पे शो कर जाएगा गाइज। तो आपको यहाँ पे फिर से नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे प्रूफ ऑफ बर्थ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, जैसा कि आधार कार्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा प्रूफ ऑफ प्रेजेंट एड्रेस, आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं। तो यहाँ पे भी आपको आधार कार्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। अगर ग्रांड डिजी लॉकर से एक्सेस करना चाहते हैं तो आप डिजी लॉकर से एक्सेस कर सकते हैं, नहीं तो अभी आप इसको रहने देंगे। passport ऑफिस में आप इस डॉक्यूमेंट्स को लेके पहुँचेंगे और यहाँ पे आपको अपना प्लेस जो है उसको इंटर करना है फिर से। उसके बाद I agree पे यहाँ टिक करेंगे। टिक करने के बाद आप सबमिट फॉर्म पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक किए गाइस तो देख सकते हैं your application has been submitted successfully. आपका यहाँ पे रेफरेंस नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। और गाइस यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा आपको पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट। तो अब आपको पेमेंट पे करना होगा एंड एक अपॉइंटमेंट बुक करना होगा जिस डेट में आप passport ऑफिस विजिट करना चाहते हैं। हम यहाँ जस्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने चूज पेमेंट मोड का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो आप इस पर टिक करेंगे। अगर आप ऑफलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको इस पर टिक करके चालान आपको एसबीआई बैंक में पहुंचाना होगा। तो अभी हम ऑनलाइन करेंगे, इसके लिए नेक्स्ट कर देते हैं टिक करके। नेक्स्ट पे शेड्यूल अपॉइंटमेंट का आ गया तो आपको यहाँ पे डिटेल्स दिखेगा और नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा। तो आपको यहाँ पे लोकेशन पे क्लिक करना है और आप जिस भी passport ऑफिस में विजिट करना चाहते हैं आपके एरिया के जो भी नज़दीक है वो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा जो दिख रहा है कैप्चा फिल करेंगे। उसके बाद गाइस नेक्स्ट कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे पे एंड बुक अपॉइंटमेंट का ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है, ओके I understand पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रीडायरेक्ट आपको पेमेंट मोड में इंटर करेगा। अब गाइस यहाँ पे आपको अलग अलग पेमेंट का ऑप्शन दिख जाएगा, net banking, card payments, other payments mode. अगर आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। अभी हम यूपीआई से करना चाहते हैं तो आपको जस्ट इस यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। पेमेंट डिटेल्स का पेज आएगा, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। क्यूआर कोड लेना चाहते हैं, वीपीए लेना चाहते हैं, जो भी, तो अभी हम क्यूआर कोड पे क्लिक करते हैं, आपके सामने एक क्यूआर कोड ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइस passport अप्लाई करने के लिए आपको पंद्रह सौ रुपये का पेमेंट पे करना पड़ता है गाइस। तो रीडायरेक्ट देख सकते हैं merchant transaction status is success का पेज आ गया। अब गाइस हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, रीडायरेक्ट पेज ऑटोमेटिक कन्वर्ट होगा। देख सकते हैं your appointment has been booked successfully, your appointment number is इतना आपको दिखा रहा है और आपका यहाँ पे डिटेल्स दिख रहा है। तो आप यहाँ से प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पे क्लिक करके आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। अब गाइस इसमें एक कॉमन चीज़ क्या है कि किसी किसी केस में अपॉइंटमेंट एक बार में बुक नहीं होता। व्यू सेव्ड सबमिटेड एप्लीकेशन पे जाना है यहाँ पे। उसके बाद आपने passport जो अप्लाई किया वो यहाँ पे नाम वगैरह दिख जाएगा। तो आपको जस्ट इस पर टिक करना है। टिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे पे एंड अपॉइंटमेंट पे फिर से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे फिर से क्लिक करेंगे, देख सकते हैं अपॉइंटमेंट डेट यहाँ पे बुक दिखा रहा है। तो अगर आप रीशेड्यूल अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आपको ये अपॉइंटमेंट बुक हो गया है। तो गाइज इस प्रकार से आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर के माध्यम से अपना passport अप्लाई कर सकते हैं। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल वाले आइकन को हिट कर ले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, आप भी के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड्स।